यूपी के गाओं में बाढ़ के बहाने के सिती के बीच जगह जगह बाढ़ पीडितों के लिए राहत कैम्प लगाए गए हैं इसे सलसले में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के संस्देश शेत्र के जिलादिकारी सुरेंद्र सिंग बाढ़ पीडितों को कोनिया में राहत सामगरी देने पहुचे और वो हाथ से के शिकार हो गए इस घटना का वीडियो काफी वाइरल हो रहा है अपने स्प्रिंट पर चल रहा है इस वीडियो में आपको दिख रहा है कि जिलादिकारी दिवार पर बैठ कर बाढ़ पीडितों को सामगरी बाढ़ रहे हैं और फिर अचानक ये दिवार नीचे गिर जाती है जिससे डीम भी नाव में गिर जाते हैं अपने आपको समालते हुए नाव से बाहर निकल जाते हैं इस नाव में एंडियारप के बचाव कर्मी भी मौजूद थे और देखते ही देखते वीडियो सोचल मीडिया पर बारिल हो जाता है हालाक इस घटना के दौरान डियम को चोटे भी आई है हुआ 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 है